हलो ट्यूर्स और वेल्कम तो दा स्टूडियो टेक महिंद्रा का यह ट्रेड है जिसको की एक्जेक्यूट हमने किया था फ्राइडे के सेशन में बट उस वक्त वीडियो अप्लोड हम नहीं कर पाते हाला कि ट्रेड एक्जेक्यूट करने के बाद में पर कुछ तीन लाइन जिसमें से दो ग्रीन और एक हमने बिल्कुल टॉप पर एक ब्लैक केंडल का हाई मार्क किया हुआ है यह हमारा रेस्टेंस दे रहा था इन्हें हमने वॉल्म के थूर निकाला था एंड वॉल्म्स की कांफिमेशन के बाद में क्लाइमेक्स पर जागर के बिल्कुल शॉर्ट सिलिंग हमने की थी यह अपने टेकम का ओप्शन है क्योंकि टेकम में हमने जो ट्रेट किया थो करीब पांच लॉट के साथ काम किया था तीन हजर क्वानिटी आई थी हमारे पास तो इसके अंदर आच रुपैस से ग्यास पास को हमने अपनी एंड्री जस्ट स्विंग पर अपने स्टॉप लगा दिये थे एंड बिल्कुल हाई पर हमने अपनी एक्जिट बना ली थी ओवराल जो हमको लास्ट ट्रेट में प्रॉफिट हुआ था करीब 13,000 पचास रुपाई का प्रॉफिट था विची जिनफ एक अच्छा ट्रेट जो प्रॉफिट किया था और 13 रुपे कुछ पैसे 13 रुपे 15 पैसे परशाद यहां से फिर हमने अपनी एक्जिट बना ली थी आज की वीडियो में हम एक सिस्टम वीक के एक्कॉर्डिंग एक सबसे इंपॉर्टन केंडल निकाल करके उसके तुरू हम लेबल करेंगे पाद में जो कॉंसेप्ट हम बताएंगे न उस कॉंसेप्ट को बहुत कॉंसेंट्रेट हो करके सुनिएगा थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो यह टेकम का चाथ है इसमें हमारे लिए लिए लास सेशन की जो सबसे इंपॉर्टन केंडल थी वह थी यह ब्ल यह किस जगह तक रिट्रेस्मेंट हुआ बिल्कुल प्राइस ने जो सपोर्ट लिये हैं इग्जैक्ट इस वाली केंडल के पास में आकरके सपोर्ट ले लिये और यहां पर आ जाने के बाद हैं मार्केट एक के बाद एक हाई लगाता चला गया देखें ओपर की तरफ गया प्राइस हमारा अपसाइड के तरफ जा रहा है और यह वाली जो वाल्यूम है इस ने एक हमें ब्रेक आउट दिखाया था यह ब्रेक आउट क्या शू कर रहा है कि यहां पर वाल्यूम के ब्रेक आउट हो रहे हैं देखें एक दो तीन चार पिछली कई केंडल से ज्यादा मान के चली कि पूरा जो सेशन है इस वाले सेशन में सबसे ज्यादा वाल्यूम यहां पर आई मतलब कि इसने वाल्यूम के ब्रेक आउट दिखा है कैसे जो केंडल अपने प्रिवेस वाल्यूम वाली केंडल के पास में आई थी देखें यहां पर इसने वाल्यूम के ब्रेक नहीं दिखाई यह सीधे upside की तरफ चली गई यहीं पर आप देखोगे कि volumes गिर रही है बट प्राइस आपका upside की तरफ जा रहा है प्राइस यहां पर भी sustain नहीं हुआ same reactions किये है market ने candles देखे यहां से भी upside की तरफ की निकल रही है volumes के breakout हो रहे है बट प्राइस सस्टेन आपका यहां भी नहीं हो पाया समझ में आ रहा है volumes overall आप देखो कि प्राइस आपको upside की तरफ जा रहा है बट जो volumes से गिर रही है यहां पर एक climax find कि हम लोगों ने जैसे प्राइस जगह पर आया है ना सेम जगह से अपने trades के executions थे swings पर अपने stop losses लगे हुए थे बारा बचकर 35 मिनट के बाद में अपना यह trade जो execute किया था यहां पर यहां बारा बचकर 35 मिनट की candle मारी बनी प्राइस को अगर upside के तरफ जाना है तो इसे इस ग्रीन वाली केंडल को ब्रिक करके ऊपर की तरफ चले जाना चाहिए जैसे कि यह red वाली केंडल थी अगर इसको नीचे की तरफ गिरना तो इस red वाली केंडल को जैसे price ब्रिक कर देगा इसको नीचे की तरफ जान पर देखिए एक आपको significant चीज़ दिखाए पड़ेगी which is price candles यहां पर price आपका breakout करने की कुशिच तो कर रहा है बट यहां पर आपको देखिए एक mother candle है ना price सीधे सीधे इस mother candle के अंदर आ करके close कर दे रहा है और यहां से वापस यह price है नीचे की तरफ गिर गिर भी है यह वाइनzn के साथ price नीचे की तरफ आया ऐसा है थि भी नहीं कि वाल्यूमज़ कम होती है और price नीचे यह आउड है देखिए प्राइस हमारा upside की तरफ गया लेकिन volumes तो कम हो रही है volumes लगातार कम हो रही है और प्राइस आपका upside की तरफ जा रहा है फिर से देखे breakout आगा और volumes हमारी upside की यह combination होता है कि जब हम लोग volume प्राइस को आपस में read करकि कि जब समझना पढ़ना और उसको interrogate करना शुरूर करते थे आपको इतने अच्छे levels मिलेंगी इतनी इच्छी reading मिलेगी कि आप उसको अगर आपने एक trade execute कर लिया तो उसको फिर आप hold करोगे सिर्फ hold नहीं एक होता है कि डरते सहमते हुए हम hold कर रहे हैं हम पूरे देन के लिए stock को hold कर पाएंगे वहां पर क्या है निफ्टी का चार्ट है बैंक निफ्टी का एक ही चार्ट है हुई नहीं सकता ना एक stock हमेशा आपको आपके level पर नहीं मिलेगा तो उसका पर्टिकुलर ट्रेडबल पॉइंट पॉइंट जो हम बोलते है पॉइंट ओफेक्शन पर जब वह stock आएगा तभी हम ट्रेड करेंगे इस stocks में तो यह liberty मिलती है यही तो एक एक तरह से strength है अपने stocks एक stock नहीं तो दूसरा नहीं तो दूसरा नहीं तो दूसरा नहीं तो 34 नहीं तो पांच बार 200 stock है अपने पास उसमें से सही stock को choose करो यहां इसके नीचे जैसे ही marketing के लिए बड़ा सा move आया तो यहां पर जैसे कि यह वाली candle important थी वैसे हमारी ग्रीन वाली candle important थी तो पूरा zone upside की तरफ गया volumes नीचे गिरें यहां पर volumes का रिकाउट दिखा अब प्रेस अस्टेन नहीं हुआ एक मतले candle बने प्रेस हमारा इनीचे की तर करना सीखेंगे यह एक तरह से कोई भी आप स्टॉक उठा लो उसमें एक दिन पहले ही एक दिन पहले छोड़िए वन वीक पहले ही आपके पास आपे लेवल्स होंगे वन वीक पहले ही आपको मालूम होगा कि upcoming week में हमें करना क्या है buying करना है selling करना है कहां से करना है वह स्ट लेकिन अभी जो बाते हैं बताएं उसको जितना हो सके उतना ज्यादा अभ्यास करना उतनी ज्यादा पैक्टिस करना लाइप मार्केट से इसकी जो ट्रीडिंग हो शुरू करना लेकिन पहले कुछ समय तक इसकी पैक्टिस ही करना इस टेक्निक को हम लोग बोलते हैं weekly reversals य तो सिर्फ चार ही candles मिलेंगे अगर चार candles समय मिल रही है तो उन चार candles को या फिर अगर हमें पांच candles मिलें तो उन पांच candles को मार्क कर लेंगे मतलब कि पूरे week एक session को daily time frame पर reading करेंगे daily time frame पर reading करके मैं यह समझ में आ जागा कि previous week की trajectory line यह high से low से high की तरफ गई है या फिर high से low की तरफ इसका मतलब समझ रहे हैं आपको इसके अंदर up move दिख रहा है या lower low move दिख रहा है daily time frame पर यह समझ में आ गया अब हमें यह देखना होगा कि पूरे week में सबसे high volume candle कहुंसी पनी है जैसे कि इस drawing में आप देखे कि यह अपनी सबसे high volume candle है यहां पर price ने क्या किया एक low लगा और low के बाद में यहां पर एक high लगा मतलब कि price down से upside के तरफ के है इसका मतलब कि last week में इसके अंदर buying हुई है अब हम क्या करते हैं second week में just wait करते हैं जिस तरह से यहां पर नाम लिखा हुआ है retracement या फिर reversal last session में इसके अंदर buying हुई है अब upcoming session में हम लोग इसके retracement try करते हैं कि अगर buy हुई है तो हम लोग sale करेंगे और अगर last session last weekly पूरे session में selling हुई है तो next session में हम लोग buying करेंगे इसमें देख़िए होता क्या है कि जैसे यह high volume candle बन गे और last session प्रैस ने low से upside का movement दिखाया तो हम लोग जो सबसे high volume candle होती है हम उसका low mark कर लेते हैं और उ यहां से हम लोग सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर selling यहां से buy करना ही नहीं है लेवल से हम लोग निकाल लेंगे बिल्कुल इसी method से हम लोग level निकालेंगे and अगले week में मेरे पास 2 points यानि के next session में काम करने के लिए मेरे पास point of action से निकल के आ जाएंगे दो और दोनों ही जग बस हमें अपनी चाहिए entries के confirmations जो कि इस level पर हमें मिलें और यहां पर entries के confirmations की जब हम बात करेंगे तो सबसे basic entry level का entry का confirmations entry level का मतलब कि बिल्कुल basic level पर अगर हमें समझना है कि entries के confirmations क्या होंगे तो देखिए यह सबसे simple सी technique होती है कि यहां पर आप इस तरह की candle find को यानि कि यह mother candle mother candle में भी एक होती है bullish mother candle और यह होती bearish candle लेकिन हम इस bullish mother candle यह bearish mother candle को नहीं मानते हैं इस type की कोई चीज exist नहीं करती है हम ऐसा मान के चलते हैं और यहीं मानते रहेंगे हमें चाहिए एक वो candle जो की बिल्कुल हमारे लेवल पर फॉर्म हुई हो हमें करनी शॉट से लिंग जैसे ही price हमारे लेवल पर बनी हुई mother candle को नीचे की तरब breakout करेगा हम लोग retracement पर अपना trade execute कर लेंगे और जो swing होगा यहाँ पर अपना stop loss लगा देंगे और minimum target जो आप इसकंदर से लेकर के चलोगे वन इस्टू टू का होगा और हमें stress करना होगा तो वन इस्टू टू त्री का target लेकर कि मुझ यहां से भार हो जाएंगे लेकिन किसी भी trade में अगर हमें less than 1 इस्टू 2 का target मिलेगा तो फिर हम नहीं लेंगे इससे अच्छा फिर हम अपना stop loss दे देंगे समझ में बिल्कुल 2 मिनिट की चीज है एक बार इसको और समझ देखिए जैसे last week था जितना हो सके ना बहुत आराम से समझने के कोशिश करो कुछ अगर question होता है doubt उटते है वीडियो को लिए करके या concept को लिए करके तो उसे comment box में comment कर दिया करो अगर genuine आपको question है तो उसका जरूर से जरूर reply मिलेगी genuine हम क्यों बोल रहे हैं क्योंकि बहुत सारे useless questions आते हैं मतलब ऐसे questions जिसके उपर हम discussion कर रहे हैं एक बार अगर वो दुबारा उस वीडियो को देख लेंगे तो वो question को resolve हो जाएगा लेकिन वो इतना भी नहीं करना चा पूरे week का low सी high की तरफ एक trajectory लेंड रहे हैं जिससे हमें यह पता चल गया कि last week में buying हुई थी selling ठीक है एक जिस यह होगे अब मैं क्या करना होगा सबसे high volume candle को हमें mark कर लेना है high volume candle यह बनी तो हमने high mark कर लिया and low mark कर लिया क्योंकि last trading session में price ने up move दिखा था last weekly session में up move था या इतना ज्यादा तो advance नहीं है यह लेकिन फिर भी काम चलता है एक अच्छा है और एक traditional अपना trading setup है यह कि आप mother candle दे करके trade execute कर सकते हो बाकि हम लोग जो trade execute करते हैं तो उसके लिए कुछ अलग concepts use करते हैं entry लेने के लिए जो patterns use करते हैं वो भी अपने हमारे fixed patterns है हम उनके recording ही क अब चलेंगे हम लोग charts को इपर and chart पर एक एक करके कुछ दो या तेन example जो भी होगा हम आपको clear करने ही कुशिश करेंगे यह ICICBank का chart है इसको हम लोग daily time frame पर हमारा काम है सबसे first जो last week अपना रहा है last session like 11 तारिक से शुरूवा था 11 से लेकर कि 15 तक था तो यह तो 8 यानि कि 9 और 10 Saturday Sunday यह अपना Friday का session Monday का session 11 so 11 यह वाला session रहा है and 11 के बाद में 12, 13, 14, 15 और यह upcoming last week अपना था तो 11 से लेकर के 15 हम क्या करेंगे न 11 का low end यहाँ पर इसका 15 यह यहाँ पर low था और यह high था तो एक trajectory line हम यहाँ पर अपने draw कर लेंगे low से लेकर के high तक अब यहाँ पर हमें एक काम यह देखना है कि सबसे high volume कौन सी candle ने generate की है यहाँ पर देखिए तेरा तारी को सबसे ज्यादा active रहा है यहाँ पर सबसे ज्यादा volumes आई है मेरा काम है कि यह high इसका हम mark कर लेंगे and इसका हम low mark कर लेंगे next session में जो अपना trading session रहा है सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर हम हमें short selling करनी है और कुछ नहीं करेंगे हम लोग जब जब हमें मौका मिलेगा हम short करेंगे तो देखिए last week जो था अपना यह बला था 18-20 क्योंकि 19 को शाद गनेश उत्सव की वज़े से off था अपना 20-21-22 lower timeframe पर आकर के देखिए आप 18 से 18 हाँ 18 से 18 से lower timeframe पर प्राइस जब त देखे criteria होते हैं जो कि last video जो हमने upload चाहता उसमें दिखाया था कि trade execute करने से पहले कि आपका master plan क्या रहना चाहिए उस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा तो जा करके सबसे पहले क्योंकि last video है master plan in the sense कि trade execute करने से पहले-पहले कि कौन से criteria है जो कि fulfill करने चाहिए एक stock को व आप लोग अब यहां से active होगा अपनी entries के confirmation साफ exact इसी जगह पर लोगे आप यह याद रखना अगर आपने सही point of action निकाला और उस सही point of action के पास में रीडिंग करने के बाद में trade execute किया तो stop losses जाने के chances ना के बराबर होंगे इतना confidence के साथ में trade करना लेकिन proper money or risk को manage करते कुछ भी कहीं से भी कितना भी risk लिया कुछ भी कर दे रिस्क और money को manage करने के जो rules अपने पास है ना वो उनको उनको तो follow करना ही करना क्योंकि क्योंकि risk और money management के rules इतने follow होते हैं कि जब हम लोग discussion करते हैं group में तो वहां पर यह clear कर देते हैं शुरुआत में ही कि technically अगर लेकिन अगर risk और money manage नहीं हो रहा है आपसे या उसमें आप mistake कर रहो तो वो जान पूच कहीं आप कर रहो उसमें market की कोई गलती नहीं हो सारा का सारा चितनी भी responsibility है जो भी mistake है वो सिर्फ आपकी है technically अगर आप कोई mistake कर रहो वो बरदाश्ट कर सकते हैं लेकिन अगर risk और money को manage नहीं कर पा रहो आप तो वो बरदाश्ट नहीं होना चाहिए group discussion में सबसे पहरी बात यही होती है तो इस चीस को विशेश रूप से आप ध्यान रखोगे कि risk और money को manage करना mandatory है यह सब टेक्निक weekly candle यह वो हाई volume सब ठीक है चलता रहेगा लेकिन risk management और money management सबसे हाई पर है priority आप उसी को दो गया यहाँ पर जैसे ही आपको अपनी entries के confirmations मिलेंगे जैसे mother candle देखे यहाँ पर यह बन रही है simple से level पर touch हुआ एक ही mother candle आपकी form हुई जैसे ही price आपका इस वाले area के नीचे निक एक परसंट का move हो गई है जैसे ही price आपका इस वाले point पर आया यहाँ पर हम लोग अपनी entries के confirmations लेंगे तो यहाँ पर देखे कितने अच्छे entry के confirmations मिलें जैसे कि यह अपनी green वाली candle यह वाली candle इसके अंदर जैसे इस green वाली candle की range के अंदर price आपका enter करेगा ना यहाँ पर यहाँ पर अपना stop loss पूट कर देता है यहाँ पर entry और देखे पूरे दिन फिर market आपके नीचे ही रही है इसके बाद में फिर कब आपका price आपके level पर आया 20 के बाद में फिर 21 को आया हाला कि यहाँ पर trade execution हो नहीं पाएगा कहने को तो है कि price आपकी level से टक रहा हो सिधे नी trade पर जाएगा यहाँ पर दीखे कोई भी candle लेलो आप जैसे 9.15 के यह वाली candle है अगर हमें 9.15 के लोग पर trade काना तो जैसे price नीचे के तरफ ने कि लाप trade मर दो stop loss चला गया यह risk बेफालतो कर रिस्क होता है इसमें कोई बहादूर ही नहीं है अगर आपको इस तरह की momentum मिल र पर आचा है कि दोखो हमने जो level बताया है यहां से price आपको नीचे के तरफ गिर गया यहां ऊपर चला गया और जी हो गया वो गया यह सब कहानिया बड़ी अच्छी लगती है लेकिन इस तरह के trades execute नहीं होगे आप अपना predefined area निकाल कर रखोगे जैसे ही price आपका आपकी level प 15 तो 11 से आपका high कहां पर लगा था last week का 11 12 पर हमारा high था and यह 15 की candle बन रही है ठीक है यह वाली 15 की candle मतलब कि इसने down move दिखाया है हम लोगों को high से ले करके low तर है न 11 12 13 14 15 यह पूरा अपना last trading session रहा है and यहां पर देखे क्या हुआ है हमें इस जगे से buying करनी है क्यों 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 के last weekly session जो रहा है इसमें price हमारा नीचे की तरफ आया down side की तरफ हम लोग क्या देख रहे है weekly retracement या weekly reversals so just हमें हमारी इस high volume candle के low से जब भी price टक रहागा आप सिर्फ और बाइंग ही देखोगे selling के confirmations मिलेंगे नहीं करना हमको नहीं करेंगे अब देखे सीधे हम लोग चलाएंगे five minute के time frame पर five minute के time frame पर हमें चाहिए हमारे entry के confirmations यहां पर देखे यहां पर आपको आपके confirmations मिलेंगे आप trade कर दोगे कुछ फिर नहीं देखना है जैसे कि यहां पर एक candle बनी पूरी formation है जस आप swing के नीचे अपना stop loss रख देना है इस जागे पर यहां से trade execute यहां पर दोबारा price आपका उस वाली level पर नहीं आया यहां यहां पर momentum और आप आगे की तरफ बढ़ो तो यहां पर देखे कुछ इतने खास कोई buying के confirmations ने दिये नहीं low और low यहां देखे कोई movements नहीं कोई confirmations ही नहीं actually आप trade नहीं कर सकते हैं आप चाहते हुए भी trade execute नहीं यहां पर देखे क्या हो रहा है कि price सिर्फ और इसको continuation में break करे जा रहा है यहां पर देखे सिर्फ low break हो रहा है और जो high है न यह high protect हो रहा है हाई protected है मत्र के price यहां पर सिर्फ low break कर रहा है यह जो momentum से नहीं यहां पर हम लोग कोशिश भी अगर करना चाहे नहीं तो फिर trade execute नहीं होगे और करना सिर्फ भाई है किस तरफ का momentum देखा है तो 11 से लेकर की 15 जिससे low यह बना है last week और high यह और 11 से लेकर की 15 लाइक की 11 यह देखेंगे 11 है और यह 15 पंद्रा यह candle पूरे वीक का low यह है हमारा और high यह वाला तो इसमें सबसे high volume की candle का इसमेरी यह वाली 13 तारी की candle हमें जस्ट 13 का high हो low mark कर लेना सिर्फ 13 के पास है क्योंकि last trajectory line जो थी वो upside की तरफ है इंडस इंडेस्टेंट बैंक में लो से लेकर के हाई तर यह देखी इसने momentum upside की तरफ दिखाया हम लोग अब reversals या retracement करेंगे, retracement कहां से एक important candle हमने find को लिए जैसे ही price हमारा इस वाली लेवल पर आएगा हम लोग यहां से अपने trade से execute करेंगे और करेंगे सिर्फ short sell कि इसके लाव और कुछ नहीं, आप आज़ा 5 मिनिट के time frame पर मसीधे देखे कि जब जब price आपका आपकी इस वाली लेवल पर आएगा आपको confirmations में लेगे यह trade execute करेंगे, इस लेवल से price आपका टगराया, यहां से टगराया, वो वापस से देखिए नीचे, इसने closing नीचे ही किया फिर से देखिए, price आपका इस वाली जगह पर, यहां पर, देखिए, यहां पर जो सबसे पहले इसका support form हुआ है वो, जैसे ही यह वाली candle करीब 10 बच कर 50 मिट की यह candle है जैसे ही नीचे की तरफ हमको downside की तरफ closing देदे की यहां पर हम लोग अपना trade execute करेंगे, volume surprise दो को मिला करके, अभी शुरुवाती stage में सबसे पहले आप यह देखो कि यह जो system जिसके according हम लोग daily और lower time frame पर marking करेंग कि क्या यह सही है cash को हम लोग आगे की तरफ और practice कर सकते हैं levels यही रहेंगे, next day के लिए आपके पास directions clear है कि आपको करना क्या है, entry लेने के लिए जो आपको जगा ढूननी है, जो point of actions आपके हैं वो यह बाले है, sale करना है, sale के confirmations low trade execute कर दो, buy करना buy के confirmations low trade execute कर दो अभी तक देखिए जितने example मिलें, हाँ उसमें से 2 sale के और एक buy के, last एक और ले ले लेते हैं, हम लोग जैसे इन फी है चलिए, markings remove, इसको कर लेते हैं, हम लोग daily time frame पर last week के momentum क्या रहा है इसके, upside की तरफ I think 11 से लेकर के 15, 11, 15, low से high, अब यहां पर में क्या देखना है, high volume की candle कौँसी बन रही है, यहां पर देखे, price इस momentum में या इस वाले area पर आया ही नहीं है, दो बार आया ही नहीं है, कितना अच्छा मौका था trade करने का, अगर यहां पर यह एक बार भी confirmation दे देता है, एक बार टच भी कर देता है, और entry confirmations मिलता है, बहुत अच्छा momentum मिल जाता है, यह होती है power, यह resistance है यह, these are strong resistance, आप trade execute कर दो, यहां पर, आप देखना है, जो होता है नहीं, छोटा stop उसे बाड़ा target है, कैसे, एक सही जगह पर trade execute करना सीखिए आप, आप देखना है कि आपको कैसे moments बड़े मिलेंगे, कैसे बड़े target मिलेंगे, आज की video हम लोग यहीं पर खतम करते हैं, और ज अच्छी तरह से loss कर लिया होगा, जितना पैसा हो, सारा का सारा आप लुटा चुके होगे, options में last में आकर कि आप घर नहीं ले जा पाऊगे कुछ, जो अभी तक का मेरा experience रहा है, अगर एक अच्छा खास experience आपका नहीं है तो, options is not bad thing, लेकिन अगर उसको हम समय से पहले लेकिन किया क्या उन्हों ने? खर्गोश की तरह उधार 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 फटकते रहे, काम क्या कर जाता है? जो slow process में चलता रहागा, कछवे की चाल, जो slow process में चलता रहेगा. एक ही system को apply करेगा, बिल्कुल एक ही rhythm में आगे की तरह बढ़ता रहागा हो जागा एक rhythm में अपना risk management को follow करता रहेगा एक rhythm में अपने money management को follow करता रहेगा और बाकि जितने खर्गोश है आज जी है तो कल बैंक निफ्टी तो कल option तो कल stock पर आगए किसे को देख लें stock पर काम कर रहा तो stock के option के लिगां सब्सक्रिप्रोह करने लगे वह सब महान है कि इन इनको कुस कुछ आता है तो जो जिनको सब कुछ आता है तो वैंसे पर आज का विटम कर सकते हैं तेलिग्राम चैनल का लिंक श़ल सकते हो Обdator education के उपर कुछ सही चीज़ें कुछ अच्छी चीज़ें सीखने पर volumes को पढ़ो volumes के बारे में volumes को पढ़ो volumes के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानने की कोशिच करो उसके थूँ ट्रेइड एक्सक्विशन कैसे होता है कैसे accurate levels निकलते हैं कैसे entries निकलते हैं entry की कौन कौनसी formation से उनको समझो stop losses को समझो targets को thanks and we will meet again